तो मेरी उम्र के नौजवानों, अभी हम सॉल्व करेंगे एक्सरसाइज 1.2 का क्वेश्चन नंबर 4। तो क्वेश्चन क्या दिया है, गिवन that HCF of 306, 657 यानी कि दो नंबर है इज इक्वल्स टू 9। तो HCF हमें इन दोनों नंबर का दिया हुआ है, हमें निकालना क्या है, LCM of 306 एंड 657। ठीक है, तो चलिए इसको हम अच्छे से एकदम सॉल्व करते हैं। तो हमारे पास ये दिया हुआ है, HCF दिया हुआ है, ठीक है, तो मतलब HCF क्या है, 9। और यहाँ अगर आपने ध्यान दिया होगा तो सिर्फ दो नंबर है, एक नंबर दो नंबर। तो इसके ऊपर हमने एक वेरिफिकेशन सॉल्व किया था 1.2 एक्सरसाइज, इसी एक्सरसाइज के क्वेश्चन नंबर 2 में, है ना। अभी लिखता हूँ उसको, हमें LCM नहीं पता है, तो इसका हमें ये पता है HCF into LCM is equals to क्या है, प्रोडक्ट ऑफ टू नंबर्स, है ना। जब दो नंबर का HCF LCM के, का केस हो, जब दो ही नंबर, सिर्फ दो नंबर वाले LCM HCF के केस हो, तो ये जो मैं लाइन लिख रहा हूं ये तभी काम आता है। लेकिन अगर तीन नंबर हो गया या चार, दो के अलावा कोई भी अंक दिए हैं, या फिर मान लो एग्जाम्पल के लिए 6 9 4, इन तीनों का अगर दिया होता है यहाँ पे, इन दोनों के बजाय तीन नंबर दिए होते 6 9 4 या फिर कोई भी तीन नंबर, तो ये लाइन को हम यूज नहीं कर सकते थे। जब हमारे पास दो नंबर वाले केस हों, दो नंबर वाले क्वेश्चन हो, तो हम इस लाइन को एकदम अच्छे से यूज कर सकते हैं। ठीक है, तीन नंबर हो तो हम नहीं कर सकते। ठीक है, तो HCF 9 दिया है, LCM तो हमें निकालना है, और प्रोडक्ट ऑफ टू नंबर्स मतलब प्रोडक्ट का मतलब क्या है, मल्टीप्लीकेशन, तो 306 इंटू 657। तो LCM निकालने के लिए हम क्या करेंगे, इसको ऐसे का ऐसा लिख देंगे और 9 को इसके नीचे ला देंगे, इसके नीचे। तो इसको सॉल्व करेंगे हम, तो 3 9 से कटेगा, 3 9 से 27 और हाँ कटेगा 9 1 जा और 9 3 जा 27 और 9 4 जा 36, है ना, 9 4 जा 36, 34 इंटू 657 क्या आएगा, इस, इसकी वैल्यू आती है लगभग, आई मीन एग्जैक्टली वैल्यू है इसकी 22338। तो ये इसका हमारा आंसर हो गया, है ना। तो एग्जाम में कैसे लिखेंगे, therefore LCM of 306, 657 is 22,338। तो आपको फुल नंबर मिलने वाले हैं अगर आप ऐसे सॉल्व करके आएंगे। और ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट माना जाता है। ठीक है, तो ये था हमारा आंसर। तो आप पढ़ाई करते रहिए और मज़े भी करते रहिए। बाय।